अगर इस दुनिया में राक्षस भी होते हैं जहां पॉजटिव है वही नेगटिव भी होता है अज जो कहानी हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसे देखने के बाद आपकी आँके खुली की खुली रह जाएंगे जहां गर में ऐसा बच्चा पैदा हुआ जिसे देखने के लिए हजारों के संख्या में लोग आए लेकिन जो आए वो कभी भी इस बच्चे के चेहरे को भूल नहीं पाए तो चलिए क्या है और कहां का है पूरा मामला आपको दिखाते हैं दोस्तों आप बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो के अंताक विल दोस्तों जब भी किसी के घर में कोई नया बच्चा आता है यानि कि कोई नया सदस से आता है तो इस घर का माहौल बहुत ही खुशनुमा होता है ये आपने भी अपने घर में फील क्या होगा और हमने भी देखा है लेकिन आज हम आपको जहां के कहानी सुनाने जा रहे हैं वहां का मामला ही अलग है यह कहानी है बिहार के गाउं के गौर से सुनियेगा और अगर डर लगे तो पानी पी लीचेगा दुस्तों इस घर में एक बच्चे ने जन्म लिया आपको लग रहोगा कि ये तो अच्छी बात है बच्चे का जन्म लेना तो शुब बात होते है लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि इस बच्चे की शकल कैसी लग रही है जी हाँ ये बताने के लिए काफी है कि ये बहुत ही अलग बच्चा है दोस्तों आज हम आपको इस बच्चे की कहानी बताने जा रहे हैं आप देख सकते हैं कि ये बच्चा कितना अलग देखता है ये अभी सहीं कितना बड़ा देखना लगा है इसके चेहरे को आप ज़रा ध्यान से देखिए वाकई में ये बहुती डरावना देख रहा है लेकिन आपको बताते हैं कि इस बच्चे की मौत हो चुकी है दोस्तों जिस दिन ये बच्चा पैदा हुआ उसके तीन दिन बाद ही इस बच्चे की मौत हो गई कहते हैं कि इस बच्चे को देखने के लिए प्रज़ारों की संख्या में लोग आते थे। प्रज़ारों की संख्या में लोग आते थे। प्रज़ारों की संख्या में लोग आते थे। यह उस आवाज का पीछा करते हुए नीचे उताराते हैं। दोस्तों यहां देखिए कि कैसे इस बच्चे की आवाज को सुनते हुए यह उस आत्मा को ढूड़ने के लिए निकले हैं। वाखई में डरावनी कहानी है। लेकिन जब ये कुछ लोग उस आवाज के पीछे पीछे चलने लग जाते हैं तो उसके बाद जो इन्हें देखता है वो वाकई डरावना है दोस्तों ये देखे कैसे यहाँ पर बच्चे की आत्मा देखते है जे यहाँ क्या आपने देखा ये देखे कैसे इस बच्चे के पास बड़े बड़े बाल है क्या वाकई में ये वही बच्चा है जो कि शैतान बनके आया था और मर गया ये कहानी कुछ और ही है दोस्तों इससे देखने के पाद किसी के भी पसीने छोट जाएं सवाल ये है कि अगर ये आत्मा नहीं तो आखर इतनी रात में कौन हो सकता है और ये जंगल से आवाज किसके आ सकते है ये सुनिए कैसे बार-बार अजीबो गरीब आवाजें आ रहे हैं तबी तो गाउं के लोग इस घर के आजपास भी नहीं आते क्योंकि उन्हें समझ में आ गया है कि इस घर में सब कुछ सही नहीं है और यहां कुछ तो नेगटिव शक्ति ज़रूर रहते है वाकई में ये ये बताने के लिए काफी है कि यहां पर आत्मा का निवास है यहां रहने वाली महिला कहते हैं कि इस घर में कुछ भी सेफ नहीं है यहां रात को आए दिन कोई न कोई आता रहता है और चूरी भी हो जाते है साथ है इस बच्चे की आत्मा भी इन्हें बहुत ज्यादा परिशान करते है दोस्तों यही वज़ाए कि इस गाउं के लोग बहुत डरे हुए है यहां के लोगों का मानना है कि यह बच्चा न तो इन है नहीं इनके परिवार के किसे भी इनसान को आने बाले समय में खुश रहने देगा कहा यहां तक जा रहा है कि यह बच्चा इतना खतरनाक है कि लोगों को डरा डरा कर यह जान ले लेता है अब सोचिए कि अगर यह बात सच है तो वाकई में आज के जमाने में भी भूत एक्जिस्ट करते हैं यहां जो भी हमने देखा है उसे देखने के बाद तो हम कहीं सकते हैं कि भाई आज हम सब के बीच कुछ ऐसी चीज़ें जरूर होते हैं जो कि नॉर्मल नहीं है शायद इसी को भूत कहते हैं यह जो महिला डरी हुए है आपको क्या लगता है कि यह बस ऐसे ही हवा में बाते कर रही है इनको देखकर वाकई में लगता है कि इन्होंने बहुत तकलीफें जेली हैं यह बार बार कहते हैं कि मुझे भी इस घर को छोड़ के जाना है चांदे हैं क्यों कि यह बहुत बुरी में भूत होते हैं डर या भय इसका सामना हर इंसान करता है क्या वाकई कोई चीज हमें डराना चाहते है या फिर मस्तश्क भ्रहम पैदा कर हमें अस्वरक्षित महसूस कराता है और साधरन घटनाओं का वैग्यानिक अध्यान करने वाली पैरसाइकलोजी इसी डर का जबाब इसमें टेली पिथे, पहले से आभास होना या परुक्ष दर्शन जैसी चीज़े आते हैं दूसरा है मस्तश्क के जरिये कोई काम करना जैसे बिना चुए चम्मच को मोड़ देना तीसरा है मृत्यों के बाद का समबाद जैसे भूत प्रेत या आत्माओं से समबाद उसाध का मुड़ा हुआ सा नजारा देखता है डॉक्टर ओकीफ के मताबिक आँख के पुतली को बेहत कोने में पहुंचा कर अगर हम आखरी छोर से कोई मूवमेंट देखें तो बहुत साफ नहीं देखता है डीटील भी नजर नहीं आते है सिर्फ काला और सफेध ही दिखाई द इसका मतलब साफ है कि रॉड कोशी का रंग नहीं देख पा रही है हो सकता है कि ऐसी परुस्तितियों में हमारा मस्तिश्क सूचना के अभाब को भरने की कोशश करता हो दिमाग और सूचना को किसी तार्किक जानकारी में बदलने की कोशश करता है हमें ऐसा लगने लगता ह जैसे हमने कुछ विचितर देखा है तर्क के अधार पे हमें लगता है कि शायद कोई भूत है ऐसे भले ही कुछ पलों के लिए होता हो लेकिन इसके बाद इंसान के भीतर हलचल शुरू हो जाते है सांस तेज चलने लगते है धड़कन तेज हो जाते है शरीर बेहत चौक करना हो जाता है कुछ लोगों को बहुत ज्यादा डर लगता है और कुछ को बहुत कम वग्यानिक इसके लिए मस्तेश्क में मौझूद नियूरो ट्रांस्मिटरों को जिम्मेदा ठहराते है वग्यानिकों के मताबिक जिस तरह हर व्यक्ति में भावनाओं का स्तर अलग-अलग होता है वैसा ही डर के मामले में भी होता है उकीफ कहते हैं डरावने माहौल में कुछ लोगों के मस्तेश्क में डोपमीन का रिसाव होने लगता है इसके चलते उन्हें मज़ा आने लगता है जबकि बाकी लोग बुरी तरह डर रहे होते हैं वग्यानिकों के मताबिक बच्पन में खराब अनभावों का भी डर से सीधा संबंद है अकसर भूतिया कहानिया सुनने वालों या हॉरर फिल्म देखने वाले लोगों के जहन में ऐसी आदें बस जाते हैं और जब भी कोई असाधारन वाक्या होता है तो ये स्मृतिया कूदने लगते हैं जब हम कोई पुरानी जरजर इमारत देखते हैं जहां अंधेरा हो आसपास कोई आबादी ना हो तो हमें भै का ऐसास होने लगता है वाग्यानिकों के मताबिक ज्यादा तर होरर फिल्मों में ऐसी इमारतों को भूतिया बिल्डिंग के रूप में पेश किया गया है ये जानकारी हमारे मस्तेश्क में बैट चुकी है ऐसी इमारत देखते ही हमारा मस्तेश्क हॉरर फिल्मों की स्मृति सामने रख देता है डर पैदा कर मस्तेश्क ये चेतावनी देता है कि इस जगा खत्रा है जान बचाने के लिए यहां से दूर जाना चाहिए इसके बाद धड़कन तेज हो जाती है और पूरा बदन जल्दी से भागने या किसी संकट का सामना करने के लिए तयार हो जाता है यह सब बहुत ही सुक्ष मनो वैग्यानिक स्तर पे होता है उकीफ कहते हैं कि किसी शक्स से इतना भर कह दीजिए कि यह इमारत भूतिया है तो उसके भीतर एक अजीब सी भावना फैलने लगेगी उसके बाद उस इमारत में जो कुछ भी सामाने ढंग से घटेगा वो डरावना महसूस होने लगेगा लेकिन क्या भूत होते हैं? इसके जवाब में उकीफ कहते हैं कि कल्पना और भूतों पर विश्वास या विचित्र परस्थतियां इनके संयोग से ऐसा आभास होता है कि जैसे हमारे अलावा कोई और भी है जबकि असल में कोई और होता ही नहीं है लेकिन किसी चीज को बिना चुए उसमें हलचल कर देना या फिर पुरवा भास या टेलेपैथी जैसे वाक्य अभी साइन्स को हैरान कर रहे है उकीफ जानते हैं कि मस्तश के कुछ विलक्षन शक्तियां अभी विज्ञान के दाएरे से कोसो दूर है दूस्तों आपको विडियो कैसी लगी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें